जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। आप इस वीडियो में बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी हासिल करेंगे शिक्षा जगत और Education डिपार्टमेंट से Update रहने के लिए आपको ये वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो बिना देर किए हुए आइए फटाफट हम जो है Updates और शिक्षा जगत से जुड़े हुए जानकारियों को हासिल करते हैं। तो पहली जानकारी आप यहाँ देखेंगे कि Beshik शिक्षा परिषद उत्तर प्रदेश के विभिन्न गतिविधियों के संचालन एवं अनुश्रवण हेतु जनपदवार नामित नोडल अधिकारी की सूची एवं कार्य दायित्व का विवरण जारी हो चुका है। आप यहाँ से पूरी जानकारी देख सकते हैं। नोडल अधिकारी दिए गए हैं और उनका दायित्व दिया गया है। जैसा आप यहाँ पर देख रहे हैं कि नोडल अधिकारी का नाम है और आवंटित जनपद का नाम है। तो इस तरीके से आप वीडियो को यहाँ पर रोककर आप अपने जनपद से संबंधित नोडल अधिकारी के बारे में जानकारी हासिल कर सकते हैं। दूसरा आप Update देखेंगे कि अट्ठावन हजार बैंक सखी रिक्वायरमेंट 2021 से संबंधित है, जिसको बीसी सखी भर्ती 2021 के नाम से जानते हैं। UP बैंकिंग सखी की भर्ती करने वाला पहला राज्य, छह बैंकों से करेगी लेन देन। तो इस तरीके से आप ये पूरा यहाँ पर जानकारी हासिल कर सकते हैं। वीडियो को रोकते हुए आप देख सकते हैं और पूरी जानकारी को आप यहाँ से Update करके आप जानकारी हासिल कर सकते हैं। तो इस तरीके से आपको यहाँ पर पूरी जानकारी इस बैंक से संबंधित मिल जाएगी। तीसरी Update आप यहाँ से देखेंगे कि पेरोल मॉड्यूल डाटा 31 मार्च तक Update ना हुआ तो उन शिक्षकों का रुकेगा वेतन। अपडेशन में देरी पर विभाग की गलती का खामियाजा भुगतेंगे Beshik शिक्षा विभाग के टीचर्स। तो आप ये जान रहे हैं, इस पर मैं ऑलरेडी आपको वीडियो बना के विस्तृत में दे चुका हूँ। ये आप आदेश यहाँ पर देखेंगे, इस आदेश में बताया गया है कि अगर मानव संपदा पोर्टल पेरोल के मॉड्यूल के माध्यम से आपका ऑनलाइन वेतन जो है अब दिया जाएगा। अगर आपका अब तक जो है मानव संपदा पर Update नहीं हो पाया है आपकी पूरी डिटेल, तो आपको इसके वजह से वेतन रोकने की बात आपको अप्रैल माह से की जा रही है। तो इससे संबंधित ये है इसमें जानकारी। नेक्स्ट Update आप जानेंगे कि पुरानी लाभ पेंशन व्यवस्था 1972, जीपीएफ यानी भविष्य निधि और पेंशन की tension, what is old pension scheme OPS से संबंधित ये पूरा लेख है। तो आप इसको विस्तृत तरीके से आप वीडियो को रोकते हुए यहाँ से जानकारी पूरा हासिल कर सकते हैं कि जीपीएफ यानी भविष्य निधि और पेंशन क्यों टेंशन है, क्यों देश भर में मचा है कोहराम, पूरी जानकारी यहाँ से आप हासिल कर सकते हैं। यह पुरानी लाभ पेंशन व्यवस्था 1972 से संबंधित है।
और पुरानी पेंशन व्यवस्था ओपीएस और नई पेंशन व्यवस्था एनपीएस में अंतर भी यहाँ पर बताया गया है। ये आप इमेज के माध्यम से समझ सकते हैं कि किस तरीके से बुढ़ापे की लाठी का सहारा माना जाता है पेंशन, और पुरानी पेंशन बंद होने से किस तरीके से परेशानियाँ और किस तरीके से आने वाले जीवन का किस तरीके से लोगों को निर्वहन के लिए क्या-क्या परेशानियों का सामना करना पड़ेगा, पूरी जानकारी आप यहाँ से हासिल कर सकते हैं। और एनपीएस और ओपीएस में क्या डिफरेंस है, क्यों क्या अंतर है, पूरी जानकारी यहाँ से आप वीडियो को रोकते हुए पढ़कर जानकारी हासिल कर सकते हैं। ये पूरा डाटा दिया गया है, एनपीएस लागू होने की तिथियाँ दिया गया है। ये पूरे आप देख रहे हैं भारत के पूरे राज्यों के पूरा यहाँ पर जानकारी दिया गया है। तो इस तरीके से आप यहाँ से जानकारी पूरी तरीके से हासिल कर सकते हैं। पेंशन से संबंधित है ये, ओपीएस और एनपीएस में क्या डिफरेंस है, क्या इनके बीच में अंतर है और क्यों OPS NPS से महत्वपूर्ण है, पूरी जानकारी आपको यहाँ पर आपको हासिल हो जाएगी। तो ये वीडियो आपको बहुत लंबी होगी अगर मैं एक एक के बारे में बताऊंगा, तो अगर पूरी जानकारी आपको हासिल करनी है तो आप जो है इस वीडियो को रोककर आप उस लेख को पढ़ सकते हैं, देख सकते हैं। तो इस तरीके से ये पोस्ट आपको ओपीएस और एनपीएस से संबंधित है। नेक्स्ट Update में आप जानेंगे कि यूपीएसएससी पेट सिलेबस 2021 पचास हज़ार भर्ती हेतु पाठ्यक्रम जारी हो चुका है। ये आदेश आप यहाँ पर देख रहे हैं और यहाँ पर पाठ्यक्रम निर्धारित किए गए हैं। तो यहाँ से आप पूरा हासिल कर सकते हैं पाठ्यक्रम से संबंधित भारतीय इतिहास में कौन-कौन से टॉपिक होंगे और कितने अंक निर्धारित किए गए हैं, आप यहाँ से ये पूरी जानकारी आप यहाँ से देख सकते हैं। तो इस तरीके भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन से संबंधित पाँच अंक और कौन-कौन से विषय इसमें लिए गए हैं, कौन-कौन से टॉपिक पर आपसे प्रश्न पूछे जा सकते हैं, भूगोल इस तरीके से है और पूरी जानकारी आप भारतीय अर्थव्यवस्था से है यहाँ पर। और यहाँ पर आप देख रहे हैं सामान्य विज्ञान से भी संबंधित है, गणित से है, प्रारंभिक सामान्य हिंदी है, तर्क एवं तर्क शक्ति पर है, करंट अफेयर से भी है, सामान्य जीएस, जीएस और जीके से भी है, अपठित भी यहाँ पर गद्यांश के रूप में भी है। पूरा इनके अंकों का ब्यौरा और पूरी जानकारी यहाँ पे दी गई है। तो इस तरीके से आप नेक्स्ट Update में आप जानेंगे कि Beshik शिक्षा विभाग में इंचार्ज हेडमास्टरों ने छेड़ी अतिरिक्त कार्यभार छोड़ने ट्रेड प्रमोशन नहीं तो कार्यवाहक प्रधानाध्यापक का पद छोड़ने लगे शिक्षक। तो ये आप इंचार्ज हेड टीचर से संबंधित आप ये जानकारी हासिल कर रहे हैं। प्रमोशन नहीं किया जा रहा है और इंचार्ज हेड टीचर से पूरा पूरा एक हेड टीचर्स का प्रधानाध्यापक का कार्य लिया जाता है। तो आपको वेतन जो है एक सहायक अध्यापक रूप में दिया जाता है और काम पूरा जो है आपको हेड टीचर का लिया जाता है। तो इसके विरोध में सभी head teachers in charge head teacher पद छोड़ने लगे हैं। तो इस तरीके का ये लेख इसमें आपको जानकारी हासिल होगी। Update में आप जानेंगे कि सरकारी कर्मचारियों के लिए खुशखबरी, जुलाई से बहाल हो सकता है फ्रीज डीए। UP बजट में महँगाई भत्ते की दरों में 30 प्रतिशत वृद्धि के अनुमान से प्रस्ताव की तैयारी। तो आप यहाँ डीए से संबंधित है, जैसा आप जानते हैं डीए फ्रीज किया गया था, अब इसे जो है जुलाई से बहाल करने की बात निकल कर आई है। तो इस तरीके से आप डीए से संबंधित पूरी जानकारी यहाँ पे हासिल कर सकते हैं कि डीए को कब से रोक दिया गया था और अब जुलाई से इसे देने की बात की जा रही है। तो इस तरीके से आप देख रहे हैं कि 1 जनवरी 2020 से 30 जून 2021 तक की इसको रोका गया था। तो इस तरीके से जुलाई से देने की बात की गई है। आप यहाँ पर पूरी जानकारी आप हासिल कर सकते हैं। तो इस तरीके से नेक्स्ट Update में कि प्रेरणा लक्ष्य बता ना पाने पर बीएसए ने डांटा, स्कूल खुलने से पहले व्यवस्था का निर्देश।
दिया गया है।
तो इस तरीके से आप ये गोसाईगंज गोसाईगंज क्षेत्र के स्कूल से संबंधित है, प्राइमरी और अपर प्राइमरी का बीएसए साहब ने निरीक्षण किया और वहाँ पर मौजूद सभी स्टाफ से उन्होंने प्रेरणा लक्ष्य के बारे में सवाल पूछे और सवाल ना दे देने देने पर, बता ना पाने पर उन्होंने डांटा भी और ख़ुद अपने आप को उन्होंने प्रेरणा लक्ष्य के बारे में जानकारी दी, बताया। तो इस तरीके से है। तो कृपया आप सभी सम्मानित प्रिय शिक्षक शिक्षिकाओं से मेरा अनुरोध है कि आप प्रेरणा लक्ष्य जो आपको हिंदी और गणित का बताया गया है, कम से कम उसे आप रिवाइज करते रहिए, देखते रहिए, दोहरा लीजिए, क्योंकि मेन टारगेट प्रेरणा पर ही है।
आप सभी सम्मानित प्री को मेरे YouTube channel के माध्यम से शिक्षा जगत से जुड़ी हुई नवीनतम Update के साथ साथ Diksha, निष्ठा, मानव संपदा, ई एच आर विज्ञान, गणित।